प्रेंज में रणजीत कमर आप सुभी का स्वागा थी हमारे चैनल और के फोरेश्ट रडी पॉइंट में तो प्रेंज आज किस वीडियो में बात करने जा रहा हूं हाप इनसे लेकर और 48 इंच का जो पाइप होती है उस पाइप का OD, CF और Thickness आप कैसे पता कर सकते हैं और कैसे निकाल सकते हैं तो फ्रेंज मैं इसी टॉपिक कर में बात करने बाहा हूं किसी भी पाइप का OD और Thickness और CF कैसे पता कर सकते हैं तो हाप इंस लेकर और 48 इंज का जो पाइप होती है ओडी सी एप और थिगनेस ये सभी का मैं जो चाट से डिल बना चुका हूं तो वीडियो के डिस्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएका आपको दिखने के लिए आप वहां से लिंक पर किलिक करके और वहां से आप डाउनलोड करके और उसे आप अच्छे से देख सकते हैं और समझ सकते हैं तो फ्रेंस मैं इसी टॉप्व कर बात करना जारा हूं फिर मेरा जो है अगला नेक्स्ट वीडियो आने वाली है वह जो है किसी भी एल्वो यानि कि एक इंच दू इंच चैरंग्स पांच दस इंच जितना भी इंच का पाइपो उन सभी पाइपो का जो है एल्वो सेंडर कैसे निकालना है तो फ्रेंस मैं इसका जो है नेक्स्ट वीडियो जो मेरा आने वाला उस वीडियो में बताने वाला हूं उसका टिप्स और टिरिक्स तो आज के इस वीडियो में यहीं बताऊंगा कि किसी भी कि एक इंच दूइंच चार इंच जो भी हो उस पाइप का ओडी सीएप और ठीकिनिस कैसे पादा करना है इस वीडियो में जिर मैं यही बताने बाला हूँ चार्ट सब्सक्राइब और आपको बिल्कुल हुए चार्ट समझ में चलाएगी और आप हमारे चानल पर नहीं हो तो हम किस भाग को कहा जाता है और सीएप किस भाग को कहा जाता है तो सबसे पहले यह होना जनकारी बहुत ही जरूरी है क्योंकि यहां पर आप देख पार हूँ के मैं छोड़ी सी पाइप यानि कि यह जो एलबो टाइप का है तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर जो राउ 48 इंच तक का मैंने इस जो है सेड्यूल चार्ट में आपको देखने के लिए मिला है तो यहाँ पर मैं बताने बला हूँ कि अगर आपको 3 इंच का पाइप का ओरी पाता है तो आपको सीएप कैसे निकलना है तो प्रिंस आपको बिल्कुल बहुत यह असानी है आप लोग परे लिखे होंगे तो आपको पाता है कि मैंत में पाइप कमान साथ होता है और एक होता है 3.141 तो यहाँ पर जो है ओडि आपको पाता है तो सीएप निकलने के लिए 3.141 का जो है इसमें इस्तेमाल किया जाता है यूज़ किया जाता है तो अगर आपको OD पाता है 3 इंच पाइप का जो है 88.90 है तो अगर आपको OD पाता है तो अगर CF निकालने के लिए आपको 3.1.1 में घुना करना परेगा तो मैं घुना करके दिखा देता हूँ 88.90 में गुना है तो 3 इंच पाइप का जो है 88.90 है और इसमें आपको गुना करना परेगा पाई कमान होता है 3.141 तो 3.141 में गुना करेंगे तो यहाँ पे जोई शेप निकल जाएगा तो यहाँ पे जैसे के आप देख पार होंगे 89.3.49 है तो आपको जोई शेप यहाँ पे जोई निकल कर आ चुका है 89 तो मैं आप देखते हैं उस चार्ट में कितना शेप दिया गया है तो जैसे के आप देख पार होंगे शेप इसका 89.2 है तो आपको पता चले गया हुआ कि शेप कैसे निकाला जाता है तो इसके बाद यहाँ पे पाच दस से लेकर यहाँ पे टोटल डॉबल एक्स तक जो है इसका थिगनेश दिया गया है अगर मानके चलते कि 3-inch पाइप का अगर ठिगनेश से पाइप देखना है तो इसका यहाँ पे जो है टू पेंट वन वन हो जाएगा अगर देखना है औरici देखना तो यह कैसी लगई अगर है इस वीडि़ी एक ड है अचจะ Leah कह média तो